प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी थाइलेंड दौरे पर हैं जहां दुनिया के सबसे बड़े मुक्त व्यापार्क्षेत्र याने की रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव एकोनॉमिक पार्टनर्शिप को लेकर बात चीच जारी है इस बीच अखिल भारते किसान संखर्ष समनवय समिती ने 16 देशों के बीच होने वाले समझोते का विरोध करते हुए आंदोलन की चेताबनी दी है ट्रेड यूनियन और सीपियाम नेता हनान मुला और स्वराज इंडिया के अध्यक्ष योगेंदर यादव भी इसके विरोध में हैं जिन से गोन्यू समवादादा अंजली ओचाने बात चीच गे RCEP यानि की Regional Comprehensive Economic Partnership एक समझोता है जो कि भारत आजियान देशों के साथ साथ चे और देशों के साथ करेगा जिसके अंतरगत इन सभी देशों के बीच में फ्री ट्रेड होगा यानि की किसी भी प्रकार की ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के ऊपर जिन देशों को इस Agreement के तहट शामल किया जाएगा उसमें चाइना, आस्ट्रेलिया, न्यूजिलन जैसी बड़ी अर्थवेवस्थाएं भी शामल है जहाँ पर एक तरफ अभी भी बाची जारी है इस Agreement के ऊपर में वहीं पर यहाँ पर किसान संगठनों का कहना है कि आगरिकल्चर को इसमें शामल किया जाना किसानों के हिट के खिलाफ है RCP के बारे में हम विस्तार से आज रखा और आज पूरा देश में इसका खिलाफ प्रतिवाद हो रहा है 500-600 जैगा में पूरा देश में लाकों किसाना जरास्ता में है दिल्ली में भी हम एक प्रतिकी रूफ से इसका प्रतिवाद किया है यह हमारा हम मानते है किसान विरोधी है किशान का सत्तनास हो जाएगा क्रिशी वावस्ता चोपाट हो जाएगा एस सिगनेचर होगा तो इसलिए इसके खिलाब हम अज शुरू किया इस आंदलोन का हम आगे बढ़ाएंगी इसके लिए हम राज्य राज्य में AIKCC 210 संगटन का एक हमारा प्लाटफॉर्म है अम्रिला हर राज्य में हम मिटिंग कर रहे हैं और राज्य राज्य में इसको प्लाटफॉर्म बना रहे हैं गेंदर अदल जी क्या वज़ा है कि RCEP का प्रोटेस्ट कर रहे हैं जैसे मैंने अभी उसकी आजीविका को धका पहुंचाने वाला समझोता है और अफसोस की बात यह है कि इतना बड़ा समझोता जो कि 16 देशों के साथ समझोता किया जा रहा है उस समझोते का एक शब्द भी पबलिक के साथ डिसकस नहीं किया गया है संसद में एक बात नहीं हुई है उसका एक पैरा पबलिक में रिलीज नहीं किया गया है इसलिए हम उसका विरोध कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि देश के किसानों को बचाने के लिए RCEP रद करो हम कह रहे थे agriculture को इससे बाहर रखो, dairy को इससे बाहर रखो भारत सरकार कुछ दूसरा कह रहे है, भारत सरकार कह रही है हाँ agriculture में आने दो, dairy में आने दो पर हमारे को export के लिए कुछ extra facilities दे दो, हमारे को services में कुछ facilities दे दो भारत सरकार किसान को बचाने के लिए नहीं इस देश के उद्योगपतीों को बचाने के लिए कुछ बड़े कॉर्पोरेट को बचाने के लिए बैंककोक में खेल खेल रही है हमारा विरोध पहले भी था आज भी है और रहेगा ये थे माय साथ योगेंदर यादव All India किसान संगर्ष कॉर्डिनेशन कमिटी के बैनर के तले आज प्रोटेस्ट किया गया RCEP का राश्रे राजधानी में RCEP के अंतरगत आसियान देशों के साथ 6 और देशे जिनके साथ भारत का फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होगा और क्रिशी जैसे सबजेक्ट भी इस फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का भाग होंगे अंजली ओजा, Go News